Hey everyone, welcome to Suruj lifestyle. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Abhishek Kumar के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं, reality TV show Bigg Boss 17 के Finale में अब बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। घर के भीतर गिनती के कंटेस्टेंट बाकी रह गए हैं और हर खिलाड़ी अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहा है। इसी बीच Abhishek Kumar ने कुछ ऐसा कह दिया जो उनके सपोर्टर्स को शॉक में डाल सकता है। Abhishek Kumar ने साफ हिंट दिया है कि सूटकेस टास्क में वो आगे बढ़ने के बजाय बैग उठाकर घर चलते बनने की स्ट्रेटजी में यकीन रखते हैं। उन्होंने इसके पीछे की वजह भी बताई है। हालाँकि उनके कुछ फैंस को उनकी इस बात पर फक्र भी महसूस होगा। दरअसल पिछले कुछ वक्त में अभिषेक और मुनव्वर फारूकी की दोस्ती का बॉन्ड काफी मजबूत हुआ है। यहाँ तक कि जब अभिषेक की माँ बिग बॉस हाउस में आई तो उनका पूरा फोकस इसी बात पर था कि मुनव्वर को एक माँ का प्यार मिल सके। मालूम हो कि Abhishek Kumar और मुनव्वर फारूकी को टॉप टू खिलाड़ियों में गिना जा रहा है। Abhishek Kumar ने रोस्टिंग टास्क के बाद मुनव्वर फारूकी से कहा, भाई मुझे तो मौका मिलेगा तो मैं बैग उठा लूंगा, जनता पागल है तेरे लिए, किसी का कोई चांस नहीं है। Abhishek Kumar की बात सुनने के बाद मुनव्वर फारूकी ने एक अच्छे दोस्त की तरह उन्हें मोटिवेट किया और कहा, ऐसा नहीं है, ऑडियंस सबके लिए कर रही थी। वो अभिषेक अभिषेक, ईशा ईशा, मन्नारा मन्नारा और अंकिता को भी हर राउंड में बुलाने के लिए कह रहे थे। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है कौन होगा विनर, अंकिता, मुनव्वर या फिर Abhishek Kumar? comment section में जरूर लिखेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।